मैं आप सभी प्रिय दर्शकों का, सब्सक्राइबर का और mithun Rashi वाले लोगों का मंथली राशिफल, जिसमें मैं बात करूंगा मई 2019 आपका कैसा जाएगा, इस विशेष कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अब आप सभी लोग जो mithun Rashi के लोग हैं, इस राशिफल को अपनी चंद्र राशि और लग्न दोनों के आधार पर देख सकते हैं। सबसे पहले इसे सफल बनाने के लिए हमारा सफलता का गुरु मंत्र जान लीजिए। असफलता से हताश मत होइए और न ही उस काम को छोड़ें। अभ्यास करने से मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है, नहीं तो उसके होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा बढ़ जाती हैं। मई महीना आप लोगों के लिए वाकई में बहुत खास है। एक तारीख को तो वैसे ही मजदूर दिवस है, तो मजदूरी करने का ठान लीजिए। चार मई को वैशाख अमावस्या, सात मई को बहुत ही बढ़िया दिन है अक्षय तृतीया और परशुराम जयंती। नौ मई सूरदास जयंती और आद्य गुरु शंकराचार्य जी की जयंती है। तेरह मई को जानकी नवमी जयंती है और पंद्रह मई को मोहिनी एकादशी, अठारह मई को वैशाखी पूर्णिमा है। आज के मेरे इस विशेष कार्यक्रम में सबसे पहले mithun Rashi वाले जानेंगे कि आपके प्लानिटरी पोजीशन कैसी, कौन से ग्रह उच्च के, नीच के, पॉजिटिव और नेगेटिव है। बिजनेस और फाइनेंस की बात कर, करेंगे, जॉब एंड प्रोफेशन की बात करेंगे, माताओं बहनों और महिलाओं की बात करेंगे, स्टूडेंट और संतान सुख की बात करते हुए हम लोग बात करेंगे सेहत और दुश्मनों की, और अंत में वो खास उपाय आप सभी को बताऊंगा जो mithun Rashi वाले लोगों के लिए यादगार हो सकता है। अब एक नजर इस महीने के आपकी कुंडली पर। इस पूरे महीने आपकी राशि में राहु विराजमान रहेंगे, देवताओं के गुरु बृहस्पति सिक्स हाउस में रहेंगे और सेवंथ हाउस में शनि और केतु का श्रापित और पितृदोष बनेगा। अब बात करते हैं <clears throat> बुध की। दो मई तक ये टेंथ हाउस में रहेंगे। तीन मई से सत्रह मई तक ये इलेवंथ हाउस में चले जाएंगे शत्रु के घर में, लेकिन अठारह मई से मंथ एंड में चले जाएंगे शुक्र मित्र के घर में। शुक्र की बात करें तो नौ मई तक ये टेंथ हाउस में उच्च राशि के रहेंगे और उसके बाद दस मई से लेकर मंथ एंड तक ये इलेवंथ हाउस में चले जाएंगे इनकम हाउस में। सूर्य की बात करें तो चौदह मई तक ये इलेवंथ हाउस में उच्च राशि के रहेंगे, लेकिन पंद्रह मई से मंथ एंड तक ये चले जाएंगे बारहवें घर में। मंगल की बात करें तो छह मई तक ये ट्वेल्थ हाउस में ही विराजमान रहेंगे और सात मई से मंथ एंड तक ये आपकी राशि में आ जाएंगे और राहु और मंगल का अंगारक दोष भी बन जाएगा। और साथ में <clears throat> एक चीज का ध्यान रखें, आठ और नौ तारीख को चंद्रमा आपकी राशि में मंगल के साथ महालक्ष्मी योग बनाएंगे तो खूब इसका आनंद लेना है, लेकिन सतर्क रहकर, क्योंकि यहां पर राहु चंद्रमा का ग्रहण दोष भी बनेगा। वहीं उन्नीस और बीस मई को सिक्स हाउस में देवताओं के गुरु बृहस्पति के साथ गज केसरी योग बनने जा रहा है।
इक्कीस बाईस तारीख को सेवंथ हाउस में शनि के साथ विष दोष बनेगा, लेकिन केतु के साथ ग्रहण दोष बनेगा, तो इसलिए थोड़ा सावधानी भी रखनी पड़ेगी। अब हर महीने दो चार दिन हम लोगों के थोड़े मानसिक अशांति के, डिस्टर्ब, डिस्ट्रैक्शन के, काम में लेट लतीफी होना, कुछ न कुछ परेशानियों के दिन होते हैं। ये परेशानी के दिन मैं आपको चंद्रमा की पोजीशन के आधार पर एडवांस में बताता हूँ। एडवांस में बताने का मकसद सिर्फ इतना ही है कि आप अपना बचाव और उपचार पहले से ही करके रखें। जैसे बरसात आ रही है, आप छाता खोलते हैं तो बरसात बंद नहीं होती है, बल्कि आप नहीं भीगते, अपना बचाव कर लेते हैं। उसी तरीके से छह और सात मई को चंद्रमा बारहवें, पंद्रह सोलह को चौथे और चौबीस पच्चीस मई को आठवें रहेंगे। तो इन डेट पर आपको थोड़ा अलर्ट रहना चाहिए। राशिफल की शुरुआत करते हैं बिजनेस और वेल्थ से। इस महीने बिजनेस में आपको पुराने फ्रेंड्स, कॉन्टैक्ट, रिश्तेदार, उनको वापस बाहर निकालिए, या उन लोगों से जिनका बिजनेस आपसे आपका बंद हो चुका है आज की तारीख में, काम नहीं मिलता है, उन लोगों को वापस हेलो हाय नमस्कार जय श्री कृष्णा करिए और बातचीत शुरू करिए। उनमें से कुछ लोगों से आपको काम मिल जाएगा, जिससे व्यवसाय में आपकी प्रगति भी होगी और उन्नति भी होगी। वही रुका हुआ, डूबा हुआ, ऐसा लगता है ये पैसा तो मिल ही नहीं सकता है, वो पैसे के भी मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। धन संबंधित मामलों में आप इस महीने थोड़े से लकी साबित होंगे, इसलिए मैं चाहता हूं कि मेहनत में कोई कमी मत रखिएगा। आप कामकाज में कुछ नया करने के साथ साथ जो पुराना है उसको भी मेंटेन करने की विशेष रूप से कोशिश करें। मुनाफे के डील हाथ लगेगी और नए कार्य की शुरुआत के साथ यह समय शुभ रहेगा। आर्थिक लाभ की संभावना बनेगी। इस महीने आपको चार बार अच्छा धन कमाने का मौका मिलेगा, चूकिएगा मत। इन दिनों आपकी विदेश यात्रा या देश में ही कोई दूसरी यात्राएं हो सकती हैं, जो प्रोफेशनल यात्रा होंगी और लाभ मिलेगा। यात्रा के दौरान आपको सीख भी बहुत अच्छी मिलेगी और पैसा भी कमाने का मौका मिलेगा। आपके आत्मविश्वास और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। इनकम सोर्सेज का विस्तार होगा। आपको इस महीने आग और बिजली का भय रहेगा, एक अननोन फियर भी रहेगा, घबराहट बेचैनी, उसको कंट्रोल करना आपको। और कोशिश करें कि कमाए गए पैसे को सेव करने की कोशिश करें, अच्छा इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें, लाभ मिलेगा। इस महीने कुछ नया घर खरीदना, गाड़ी खरीदने का अवसर भी मिलेगा। बाईस, उनतीस और तीस तारीख बिजनेस से संबंधित किसी भी प्रकार के लेन देन को विशेष सावधानी पूर्वक करना है। जॉब और प्रोफेशन की बात करें तो यह महीना सरकारी नौकरी करने वाले लोगों के लिए ठीक नहीं है, क्योंकि सूर्य चौदह तारीख तक ठीक है, उसके बाद पंद्रह तारीख से वृषभ राशि में जाने के बाद कोई आपको मुसीबत में डाल सकता है। कोशिश करनी चाहिए कि ऐसा कोई काम न करें जिससे आप डिस्टर्ब या डिस्ट्रैक्ट हो जाएं। वहीं अपनी जुबान पर बहुत संयम रखना पड़ेगा। ऑफिस की पॉलिटिक्स, लेग पुलिंग, टांग खिंचाई के शिकार आप हो सकते हैं। आपको पैसा कमाने के लिए अधिक मेहनत के साथ साथ अपने इंटेलिजेंस को भी दिखाना पड़ेगा और अपनी स्किल को भी डेवलप करना पड़ेगा। वहीं आर्थिक रूप से अधिकांश लोगों को जो आपकी रुचि का काम है वही करना चाहिए। फैशन और पैशन का काम पर ध्यान देना चाहिए, यानी ड्रेसिंग सेंस मजबूत होना चाहिए। ऑफिस में जाए तो लोग अट्रैक्ट हो जाए, तो ये भी एक बहुत बड़ा काम करता है। नौकरी में उच्च पद अधिकारियों से आपका वाद विवाद होने की, नाराजगी होने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं।
आपको ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए। नकारात्मक विचार लेकर ना तो ऑफिस जाना है और ना ही ऑफिस में ऐसा कोई काम करना है। मन में व्याकुलता, निर्णय लेने की शक्ति को डिस्टर्ब करने के बहुत बार ऐसे अवसर आएंगे। आपको निडर रहना है, पराक्रमी होकर आगे बढ़ना है। भाग्य के भरोसे मत बैठिए, क्या पता भाग्य आपके भरोसे बैठा हो। तो इसलिए हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा, अपने दुगने उत्साह से अपने आप को मजबूत स्थिति के साथ आगे बढ़ाना है। आपको मेहनत के अनुसार अच्छे परिणाम मिलेंगे। 21, 22 और 29 तारीख आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है। मैं अशुभ नहीं कह रहा हूं, लेकिन केयर करके ध्यान रख के आगे बढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। माताओं, बहनों और महिलाओं की बात करें तो यह महीना आपके पारिवारिक मामलों के सिलसिले में, घर और परिवार के सिलसिले में कुछ दिनों के लिए आपको थोड़ा हो सकता है दूर रहना पड़े। पति के साथ ट्रांसफर हो सकती है, मनमुटाव हो सकता है, मायके आना पड़ सकता है, ऐसी कोई भी चीज़ हो सकती है, इसलिए ऐसा कोई काम आप नहीं करें। परिवार के साथ सुखद पल बिताने का कम ही मौका मिलेगा, लेकिन आपकी व्यस्तता के कारण खाने पीने खाने पीने की चीज़ों से आपके सेहत खराब होने की वजह से कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती है जिससे आपको दूर रहना पड़ सकता है। इस समय आप अगर गाड़ी चलाना चाहती हैं, सीखना चाहती हैं तो परफेक्ट टाइम है। गाड़ी लेना चाहती हैं तो पति की जेब ढीली करिए और बच्ची हैं तो पिताजी की जेब ढीली करिए, गाड़ी लीजिए। आध्यात्मिक दृष्टि से उन्नति का समय रहेगा। स्पिरिचुअलिटी के अंदर आपका मन बढ़ेगा। आध्यात्मिक सिद्धियां मिलने का भी योग है। आप परिवार की खुशी के साथ साथ कोई शॉर्ट ट्रैवल भी मन बना सकती हैं। अगर आप सिंगल हैं तो आपको कोई पार्टनर मिल सकता है और मिले हुए पार्टनर के साथ मनोरंजक और कुछ ऐसी एंटरटेनमेंट भरी जिंदगी रहेगी जिससे आपके बहुत अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे। इस महीने आपका खर्चा बहुत होगा या फिर आप खुद खर्चा बहुत करवाएंगे अपने बॉयफ्रेंड से। हालांकि आपको ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे माता पिता, समाज और कानून के विरोधी कोई काम हो। आज की बचत कल का भविष्य आपका सुदृढ़ कर सकता है। आपके परिवार में चल रहे पैतृक विवाद, पति का अपने परिवार से चल रहा विवाद कुछ हद तक कम हो जाएगा। बच्चों के साथ तालमेल अच्छा बनाकर चलें। बच्चों की पढ़ाई लिखाई करके जो अच्छे परिणाम आए हैं उससे माता पिता बहुत खुश होंगे। स्पेशली महिलाओं की बात कर रहा हूं तो वो तो जरूर होंगे। आपको इस महीने को टेक्नोलॉजी का काम सीखना चाहिए, जैसे लैपटॉप या गैजेट, कुछ स्पेशल फंक्शन सीखने चाहिए। 8, 9 और 20 तारीख को शुभ समाचार मिलेंगे। विद्यार्थी और संतान सुख की बात करें तो यह महीने आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और जो आपने पढ़ाई की है उसका अच्छा प्रदर्शन आने से आप, आपके फ्रेंड्स और परिवार के लोग बहुत खुश होंगे। घर से दूर रह रहे स्टूडेंट को अपने घर की याद सताएगी। ज्योतिष विद्या और कर्मकांड में अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए आपके लिए बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं। जो लोग इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट और होटल मैनेजमेंट से जुड़े हुए और साइंस से जुड़े हुए स्टूडेंट हैं, उन लोगों के लिए सफलता के मार्ग नए तरीके से खुलने वाले हैं। माता पिता को संतान की ओर से घर के कामकाज में पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा बच्चों से, और आपको अच्छा लाभ मिलेगा कि आपके माता पिता कड़ी मेहनत करके आपको पढ़ा रहे हैं और आप भी उस पढ़ाई की तरफ ध्यान दे रहे हैं। 9 और 19 तारीख और 20 तारीख शुभ समाचार लेकर आ रही है। सेहत और दुश्मनों की अगर हम बात करें तो इस महीने आपके डायबिटीज और हार्ट के लोगों को विशेष सावधान रहने की सलाह दूंगा।
खान पान पर भी विशेष ध्यान देना होगा। आप एक्सरसाइज और अच्छी डाइट के साथ स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियों को दूर कर सकते हैं। <clears throat> इस महीने आप योगा सेंटर या जिम को ज्वाइन कर सकते हैं। पूरा साल का पैसा नहीं देना है। ज्यादातर लोग क्या करते हैं कि अब बस मैं पेट कम करके रहूंगा, चर्बी कम करके रहूंगा और सीधा जाते हैं जिम में। जिम वाले लोग इतने बढ़िया ढंग से आपको प्रेजेंटेशन देते हैं कि आपको लगता है कि अब तो आजीवन सदस्य बने बिना तो यहाँ से निकलूंगा ही नहीं, वरना साल भर का तो कम से कम फीस दूंगा। वो लुभावने ऐसे ऑफर देते हैं। उसके बाद पंद्रह बीस दिन में टाइम टाइम फेस। इसलिए पहले एक महीने अपने आप को तैयार करें, उसके बाद जाएं। माता जी की सेहत को लेकर थोड़ी परेशानी होगी और उनकी सेहत में आपको ध्यान देना चाहिए। योग और प्राणायाम एक्सरसाइज के साथ साथ अपनी डेली रूटीन में खान पान का बहुत बड़ा योगदान है, उसको करोगे तो मजा आएगा। आपके शत्रु इस महीने कोई और नहीं, आपकी जो लेट लतीफ़ी है और जो कोर्ट कचहरी में केस चल रहा है वो दोनों आपके शत्रु हो सकते हैं। ध्यान रखिए, इक्कीस, बाईस और उनतीस तारीख को बहुत ज़्यादा सचेत सचेत रहना है। अब सभी mithun Rashi वाले लोगों को वो खास उपाय बताने जा रहा हूं जो निश्चित रूप से आपका भाग्योदय कारक मई 2019 बना देगा। अब देखिए कि जब हम कोई उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से हमारे कष्ट कम हो जाते हैं। उपाय से कई बार जड़ से समस्या खत्म हो जाती है या उसका असर काफी हद तक कम हो सकता है। इसी कड़ी में आपके पास सबसे बढ़िया मई महीने में अगर कोई मुहूर्त है तो वो है सात तारीख को अक्षय तृतीया, जो अबूझ मुहूर्त है। ना तो पंडित जी से मिलना है, ना कोई टाइम देखना है। इस दिन आप अपनी जॉब, बिजनेस, पारिवारिक जिंदगी, घर के शुभ मांगलिक कार्यों के लिए कोई भी प्रकार की आपकी अगर ख्वाहिश है उसके लिए बिना किसी से पूछे हुए इस प्रयोग को संपन्न करेंगे। इस पर्व पर आपको सोना या चांदी जो जरूरत की चीज है वो आभूषण जरूर खरीदना चाहिए। पत्नी को, आप अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है उनको, बच्चों को, माता पिता को या माता पिता अपने बच्चों को, इन सब चीजों को जरूर देना चाहिए। आप प्रातःकाल सात तारीख को स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर लाल कपड़े में सवा पाव मसूर दाल, या ऐसा कर लीजिए कि आप दो मुट्ठी <clears throat> मसूर दाल उसमें डालकर बांध दें और तीन गांठ लगा दें। अगर आप बिजनेस करते हैं तो व्यावसायिक प्रतिष्ठान में उसे रख दें। नौकरी करते हैं तो अपनी नौकरी ड्रॉअर में रख दें। अगर आप कुछ नहीं करते हैं प्रोफेशनल फील्ड में तो वहां रख दें, नहीं तो घर में भी आप अपने मंदिर में रख दें। ऐसा आपको तकरीबन एक महीने के बाद यानी तीस दिन के बाद उसको आ, आ, किसी पेड़ पौधे में डाल देना है या पक्षियों को दे देना है। इसमें आपको हर रोज एक बार तो उस गठरी के बारे में, उस पोटली के बारे में स्मरण करना है और अपने इष्ट से, अपने गुरु से प्रार्थना करनी मेरी मुराद पूरी हो जाए। इसके बारे में किसी से ना बताएं मुराद क्या है। और साथ में विद्युत, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल उपकरण जरूर खरीदने चाहिए, जमीन खरीदनी चाहिए। लाल फल, तरबूज या सेब का दान इस दिन जरूर करें, इससे आपके काफी कष्ट खत्म हो जाएंगे। इसके बाद तेरह मई को जानकी नवमी के दिन सीता माता का ध्यान करते हुए सिंदूर और लाल पुष्प चढ़ाएं और उसके बाद अपने जीवन में मैरिटल लाइफ के लिए, अपने घर की खुशहाली के लिए उनसे प्रार्थना करें। 15 मई को मोहिनी एकादशी का शुद्ध घी के साथ सिंदूर मिलाकर भगवान विष्णु जी का ध्यान करते हुए उस प्रतिमा या फोटो के सामने दीपक प्रज्वलित करें और फिर ओम भगवते वासुदेवाय इस मंत्र के साथ आपको एक माला का जाप करना है। हो सके तो विष्णु लक्ष्मी जी का आप अभिषेक भी करें पंचामृत से और श्री सूक्त का पाठ करें। ऐसा करने से निश्चित रूप से मई 2019 का महीना आपकी राशि के लिए बहुत शानदार गुजरेगा। <clears throat> मैं आप सभी को इस महीने की बहुत बहुत शुभकामना देता हूं। आपके हर मुराद पूरी हो ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। आप हमारी graho ka khel मासिक पत्रिका के सदस्य बने, इसके लिए मैं आपको आमंत्रित करता हूं। आप हमारी वेबसाइट grahon ka khel dot C O dot I N पर जाकर बहुत सारे सर्विसेज का लाभ ले सकते हैं। Facebook, इंस्टाग्राम और Twitter के माध्यम से भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। आपका ये महीना यादगार गुजरे इसी उम्मीद और विश्वास के साथ अपनी जुबान को विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और आशीर्वाद। समस्या शब्द अगर बना है तो समाधान शब्द भी बना है। समस्या हो सकता है आपके पास है, लेकिन समाधान मेरे पास जरूर है। कई बार हम जॉब, बिजनेस, पारिवारिक जिंदगी, मैरिज या हो या मैरिटल लाइफ हो या किसी प्रकार का कोई कंसर्न हो, उसके लिए हमें एक सलाह की जरूरत होती है। और निश्चित रूप से ज्योतिष और आध्यात्म में आपकी समस्याओं का समाधान छुपा है। मैं आ रहा हूं आपके शहर आपसे मिलने के लिए। तो अप्रैल महीने में मेरा जो स्केड्यूल है वो मैं अभी आपको बता रहा हूं, इसे आप नोट करें और आप अगर इसके आसपास रहते हैं और इन शहरों में रहते हैं तो आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं। इसी कड़ी में 12 और 25 अप्रैल को मैं दिल्ली रहूंगा, 20 अप्रैल को मुंबई रहूंगा, 10 और 11 अप्रैल को मैं जोधपुर राजस्थान में रहूंगा, 13 और 14 अप्रैल को मैं कोलकाता रहूंगा और 15 अप्रैल को गुवाहाटी आसाम में रहूंगा, 17 अप्रैल जयपुर रहूंगा और 21 अप्रैल को मैं पुणे में रहूंगा। वहीं 26 अप्रैल मद्रास और हैदराबाद का मेरा टूर रहेगा, जिसमें 27 अप्रैल को बंगलुरु और 28 अप्रैल को मैं गुड़गांव, जिसे हम गुरुग्राम के नाम से जानते हैं। इन शहरों में अगर आप रहते हैं या इसके आसपास रहते हैं और मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, आप इसके लिए हमारे जोधपुर कार्यालय में संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। मुझे आप सभी का इंतजार रहेगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं, प्यार भरा नमस्कार और आशीर्वाद।
लोग कहते हैं कि खाली हाथ आए थे और खाली हाथ ही जाएंगे, जबकि हमारे Gurudev Suresh Shrimali जी कहते हैं भाग्य लेकर आए हैं और कर्म लेकर जाएंगे। जी हां, यह बात एकदम सही है। यदि आप चाहते हैं अपने कर्मों द्वारा भाग्य में बदलाव और जानना चाहते हैं अपने जीवन का भविष्य, साथ ही अपने जीवन से जुड़ी हुई हर समस्या जैसे बच्चों की एजुकेशन, उनके करियर और विवाह, आपका जॉब या बिजनेस, ट्रैवलिंग, फैमिली लाइफ या फिर पर्सनल लाइफ से जुड़े हुए सवाल आप हमसे पूछ सकते हैं। गुरुदेव न केवल उन सवालों का जवाब देंगे बल्कि आपकी समस्याओं को दूर करने के उपाय और बेहतर जीवन जीने के कुछ सुझाव भी देंगे। इसके लिए आप गुरुदेव से पर्सनली मिल सकते हैं। टेलीफोन अथवा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा भी सीधे सवाल पूछ सकते हैं। आप चाहें तो अपनी या परिवार के सदस्यों की संपूर्ण जन्म कुंडली का विश्लेषण भी करवा सकते हैं। ये जन्म कुंडली विश्लेषण आप टेलीविजन के माध्यम से या फिर कंप्लीट फाइल भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट www.grahonkakhel.co.in पर एस्ट्रोलॉजिकल सर्विसेज पर क्लिक करना होगा या सीधे हमारे इंडिया में आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के इस नंबर पर जो है 00919829026625 पर कॉल कर सकते हैं या whatsapp भी कर सकते हैं। Address Suresh Shrimali, high court colony, Jodhpur, India. Contact number है 00919829026625। ईमेल एड्रेस है info at the rate graho ka khel dot co dot in.